दोस्तों नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। कहिए कैसे आप सब? फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत अच्छा टिप्स जो आपको सुख प्रदान करेगा और परेशानियों से उबारेगा। कहीं अनजाने में ये पांच गलतियां तो आप नहीं कर रहे हैं जिससे आप हमेशा परेशान रहते हैं। अक्सर देखा जाता है कि हमारे पास सब कुछ होते हुए में भी हम कार्य भी अच्छा कर रहे हैं, घर परिवार भी बहुत अच्छा है, माता पिता भी बहुत अच्छे हैं, बाल बच्चा भी बहुत अच्छा है, धर्म पत्नी भी बहुत अच्छी मिली है, भगवान का दिया हुआ सब कुछ है, घर परिवार पैसा वगैरह वगैरह समाज सारी चीज़ बहुत अच्छे होने के बावजूद हम परेशान क्यों होते हैं? जब अक्सर देखा गया होगा कि लोगों को बोलते हुए पता नहीं आज हमने किसका मुंह देख लिया कि मैं दिन भर परेशान हूँ, मैं स्वभाव चिड़चिड़ा सा बना रहता है, कोई अच्छा बात भी बोलता है तो हम चिड़चिड़ा हो जाते हैं। तो दोस्तों आज हम आपके लिए ले आए हैं पांच टिप्स जो आपको इन चीज़ों से दूर करेगा और खुशियां प्रदान करेगा। तो दोस्तों अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, साथ साथ दोस्तों को शेयर करना ना भूले। दोस्तों पहला, नाक का बाल बड़ा होना। अक्सर लोगों का क्या होता है कि हमेशा इस बिजी लाइफ में, व्यस्तता भरी लाइफ में हम अपने शरीर पर ध्यान नहीं देते हैं। शरीर पर ध्यान तो देते भी हैं लेकिन नाक के ऊपर ध्यान कौन देगा। देखा जाता है कि लोगों के नाक के बाल निकल के बाहर आ जाते हैं और वो नाक के बाल जो है आपका परेशानी का सबब है। आपने क्या करना है, कभी भी उसको कैंची से काट लिया कीजिए, टाइम निकाल कर। देखिए आपके नाक के बाल तो बड़े नहीं हैं, अगर बड़े हैं तो झट से झट उसको अभी के अभी काट दीजिए, देखिए आपकी परेशानी कम होना शुरू हो जाएगा। दूसरा, सो कर उठना और बिस्तर को वैसे ही छोड़ देना। जरा सोचिए, जिस बिस्तर पर हम रात भर आराम से सोते हैं आज सुबह सुत उठ के बिस्तर वैसा ही है, तकिया कहीं है, जाजिम ऐसे ही फोल्ड है, ऐसे वैसे है, तो क्या होता है, बहुत ज़्यादा परेशानी आती है। तो हमने क्या करना है कि जिस बिस्तर से, से रात भर सुख लिया है उसको दो मिनट लगता है, मिला दीजिए और जहाँ काम पे जाना है जाइए। ये जो चीज़ें हैं इसे प्लानिटरी इफेक्ट होता है, उपग्रह होता है ना ऊपर में, वहाँ से ये सारी चीज़ें कंट्रोल होती है। अगर इतना हम कर लेते हैं तो हम दूसरी परेशानी से दूर हो जाएंगे और खुशहाल जीवन जीने लगेंगे। तीसरा दोस्तों सोने के ही संबंध में है। जब हम दिन से थके हारे जब सोने के लिए जाते हैं तो क्या करते हैं, बिस्तर को झाड़ते नहीं हैं।
और उस पर सो जाते हैं तो क्या होता है, उस पर छोटे छोटे जीवाणु होते हैं, जैसे चींटी हो गई, चींटी के अलावा बहुत सूक्ष्म जीवाणु होते हैं जो बिस्तर पे होते हैं, वो मर जाते हैं जैसे ही लेटते हैं हम तो वजन से। यहाँ तक कि मकरा होता है वहाँ पे, स्पाइडर, जो दबने के बाद आपको घाव भी हो जाता है। तो पूछते हैं कि भाई क्या हुआ, तो मकरा छिपा गया था। मकरा क्यों छिपा गया था? तो हमने बिस्तर को पटाया नहीं था। इसका भी प्लानिटरी इफेक्ट है। आप सोने से पहले बिस्तर को मिलाकर झाड़कर आराम से सोइए, क्योंकि रात और सुख तो आपको ही लेना है दोस्तों। चौथा, खाना खाकर बर्तन को जूठा छोड़ना। हम में से कई लोग ऐसे होते हैं जो खाना खाकर बर्तन को जूठा छोड़ देते हैं। खास करके स्त्रियां आज नहीं धुलाएंगे कल सुबह धुला लेंगे। कितना टाइम लगता है बर्तन धुलाने के लिए? दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट। आप बर्तन को देन एंड देयर धुलाइए, क्योंकि कल तो खाना आपको ही उसमें खाना है। तो बर्तन जो है दुखी होता है और जिसका प्लानिटरी इफेक्ट पड़ता है और आप दुखी होते हैं, ठीक है। स्पेशली देखना आप, जब हम चाय पीते हैं ना, तो चाय का गिलास, इवन चाय का गिलास भी नहीं धोते, पड़ा रहता है सुबह से शाम, कभी कभी तो उसमें कीड़ा लग जाता है, तो क्यों ना आप परेशान होंगे। ये सब बहुत छोटी छोटी चीज़ें जो आपको खुशियाँ प्रदान करेंगे, आप मत कीजिए और कर लिया कीजिए कि जब भी, भी चाय पीना हो आपको, देन एंड देयर गिलास धुला ली, कितना टाइम लगता है? दो मिनट लगता है। तीसरा, सॉरी तीसरा बोलता हूँ, पांचवा, झाड़ू लगाने के संबंध में। अक्सर हम झाड़ू लगाते हैं, परिवार के सदस्य हैं पाँच छः, झाड़ू लगाते हैं, अपने चारपाई के नीचे, पलंग के नीचे झाड़ू लगा लिया अच्छे से, दूसरे के चारपाई के नीचे अच्छे से झाड़ू नहीं लगाया। झाड़ू लगा लिए, आधे अधूरे मन से झाड़ू लगाएं, कचरा इधर छूट रहा है, कोई उधर छूट रहा है, तो आपको पता है कि जो उसका जो कचरा होता है झाड़ू का, सफाई करने के बाद बहुत नुकसानदेह होता है। जब पैरों में लगता है लोगों के, उससे भी गलत प्रभाव पड़ता है। कचरा को इकट्ठा करके घर में ही रखना, आज झाड़ू लगा लिया वो भी कचरा इकट्ठा करके घर में रख दिया, कल झाड़ू लगाया वो भी रख दिया, तीसरा भी रख दिया, धीरे धीरे उससे बदबू भी आने लगता है। तो इन सारी चीज़ों से बचेंगे। तो आज के पिटारे में इतना ही था। आशा करता हूँ जो चीज़ बताया गया है उस चीज़ को देन एंड देयर शुरू करेंगे और होने वाली परेशानी से निजात पाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, साथ साथ दोस्तों को शेयर करना ना भूले और साथ साथ बेल आइकन दबा दे ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिले। थैंक यू दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।